हेलो एवरीवन, आज हम लोग पेशीय तंत्र के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसको इंग्लिश में Muscular System भी बोला जाता है। हम लोग इस सीरीज में खान सर के नोट्स को एक्सप्लेन कर रहे हैं लाइन बाय लाइन। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिए, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा प्रॉपर ढंग से। और साथ ही मैंने बोला था इस सीरीज में जो खान सर का जो नोट्स का सीरीज है, इसमें आप लोगों को लाइन बाय लाइन करके उनके नोट्स को समझाया जाएगा, जिससे कि आपको समझ में ईजी वे में आ जाए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल जाए। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर कुछ और नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए अब हम लोग पेशीय तंत्र यानी Muscular System को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मा-, बोल रहा है मांसपेशियां शरीर में त्वचा के अंदर पाई जाती है। एक मांसपेशियों के बारे में बात किया जा रहा है। मांसपेशियां किस में पाई जाती है? शरीर में त्वचा के अंदर पाया जाता है, जो हमारा स्किन है उसके अंदर पाया जाता है। साथ ही मांसपेशियों की कुल संख्या बोला जाता है 639 यानी 639। मैंने इससे पहले वाले वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा है। सबसे लंबी मांसपेशी जो होती है सर्टोरियस होती है। सर्टोरियस यानी जांघ में होती है। सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी होती है? सर्टोरियस होती है, जो कहाँ पे पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। और सबसे छोटी मांसपेशियां स्टेपिड्स होती है, जो कहाँ पाई जाती है? कान में पाई जाती है। तो ये तो हो गई सबसे लंबी मांसपेशी के बारे में और सबसे किसमें? छोटी मांसपेशी के बारे में। लेकिन एक है सबसे बड़ी मांसपेशी जिसको बोला जाता है ग्लूटियस मैक्सिमम, यानी ग्लूटियस मैक्सिमस, ये एक नितंब पेशी है, उसमें पाया जाता है। तो ये हम लोग का बात हो गया कि सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी है, तो सर्टोरियस है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। छोटी मांसपेशी कौन सी है, तो स्टेपिड्स है, ये पूछा जाता है। बड़ी मांसपेशियों को बहुत कम पूछा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट पूछ समझते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, मांसपेशियों में मायोसिन नाम की प्रोटीन पाया जाता है। मायोसिन नाम की प्रोटीन मांसपेशियों में पाया जाता है। तो मांसपेशियों में कौन सा प्रोटीन? मायोसिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट, मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड के जमाव के कारण, जब मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड नाम का पदार्थ जम जाता है तो उसके कारण हम लोग को थकान महसूस होने लगता है। यानी हम लोग को थकान महसूस होने का कारण क्या है? मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड का जमना। तो याद रखना है आपको। इस ऊतक की कोशिका लंबी होती है, यानी इस ऊतक की कोशिका क्या होती है? लंबी होती है। इन कोशिकाओं में एक तरल पदार्थ भरे होते हैं। इन तरल पदार्थों को क्या बोला जाता है? सरकोप्लाज्मा कहता है। यानी इस ऊतक में, मांसपेशियों वाली ऊतक में कोशिका क्या होती है? लंबी होती है, और इन कोशिकाओं में क्या एक तरल पदार्थ भरे होते हैं। साथ ही इस तरल पदार्थ को क्या बोला जाता है? सरकोप्लाज्मा कहा जाता है।
इस ऊतक का मुख्य कार्य क्या होता है? जीवों को प्रचलन में मदद करना। या जीवों के प्रचलन में क्या करना? मदद करना। अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक, मांसपेशियों तीन प्रकार की होती है। मांसपेशियां कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। पहली होती है ऐच्छिक मांसपेशियां, दूसरी अनैच्छिक और तीसरी क्या होती है? हृदयक मांसपेशियां, जिसको बोला जाता है ऐच्छिक को वॉलंटरी या स्टेपेड मांस मसल्स, और एक होता है अनवॉलंटरी जिसको अनैच्छिक पेशियां बोला जाता है या अनस्ट्रिप्ड मसल्स बोला जाता है, और एक होता है क्या? कार्डिक। तो आपको याद रखना है कार्डिक मसल, और ये क्या होता है? हृदय पेशियां। अब देखिए तीनों को हम लोग एक एक करके समझते हैं। देखिए तीनों के बारे में बात करें तो ऐच्छिक के बारे में पहले बात करेंगे, जिसको वॉलेंटेरी बोला जाता है या स्ट्रिप्ड मसल बोला जाता है, वॉलेंटेरी या स्ट्रिप्ड मसल। अब देखिए ये मांसपेशियां हमारी इच्छा अनुसार कार्य करती है, यानी वॉलेंट्री जो होती है, वॉलेंट्री जो मसल्स होती है, ये हमारे लोग का इच्छा के अनुसार काम किया जाता है, इसलिए ऐच्छिक मांसपेशी बोला जाता है। साथ ही इन्हीं कारणों के कारण हम गति कर पाते हैं, इसी कारण से हम लोग क्या गति कर पाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जा पाते हैं। ये सब किस कारण से? तो ऐच्छिक मांसपेशियां जिसको हम लोग काम सौंपते हैं और वो काम करके हम लोग को आगे बढ़ाता है। ये मांसपेशियां कंकाल से जुड़ी होती है, जो हमारा कंकाल है उससे क्या होती है? जुड़ी होती है। कौन मांसपेशियां? ऐच्छिक मांसपेशियां। साथ ही अतः इन्हें कंकालीय पेशियां भी कहा जाता है, इसलिए इनको क्या बोला जाता है? कंकालीय पेशियां भी कहा जाता है। अच्छा, इसमें लाइट बैंड तथा डार्क बैंड पाया जाता है। अच्छा, लाइट बैंड एक होता है और एक डार्क बैंड पाया जाता है, यानी जो जो मोड़ होते हैं, जोड़ होते हैं, उसमें एक लाइट बैंड होता है और एक डार्क बैंड होता है। इस पेशी का कुल भाग शरीर के कुल भाग का 50% होता है, यानी इस पेशी यानी कौन से मांसपेशी? तो ऐच्छिक मांसपेशी का जो भार है वो शरीर का 50% से का लगभग बराबर होता है। यानी मान लीजिए कोई आदमी 100 किलो का है तो उसका 50 किलो कौन सा मांसपेशी है? तो ऐच्छिक मांसपेशी है। तो आपको याद रखना होगा। यानी कंकाल से जुड़ी रहने वाली मांसपेशियां ऐच्छिक मांसपेशियां, इच्छा अनुसार काम करने वाली मांसपेशियां ऐच्छिक मांसपेशियां, गति जिस कारण से कर पाते हैं ऐच्छिक मांसपेशियों के कारण। लाइट बैंड डार्क बैंड पाया जाता है ऐच्छिक मांसपेशियों में, और कुल भाग शरीर का 50% कौन से मांसपेशियों का होता है? तो ऐच्छिक मांसपेशियों का होता है। चलिए अब आते हैं अनैच्छिक मांसपेशियों के बारे में, जिसको अनवॉलेंटरी या अनस्ट्रिप्ड मसल बोला जाता है। अब देखिए क्या है, ये पेशियां हमारी इच्छा अनुसार कार्य नहीं करती है। देखिए ऊपर वाला ऐच्छिक क्या था? ऐच्छिक मतलब ऐच्छिक था कि हमारे इच्छा अनुसार कार्य करता था, लेकिन ये क्या था? अनैच्छिक है, यानी हमारी इच्छा के अकॉर्डिंग काम नहीं कर, कर रहा है। साथ ही क्योंकि ये कंकाल से नहीं जुड़ी रहती है, क्योंकि ये कंकाल से जुड़ी नहीं रहती, ऐच्छिक मांसपेशी कंकाल से जुड़ी होती है, ये कंकाल से जुड़ी नहीं रहती। इसमें लाइट बैंड तथा डार्क बैंड नहीं पाया जाता है, ठीक जस्ट अपोजिट है, जो इसमें ऐच्छिक में है वो इसमें नहीं है। ये पेशियां मुख्य रूप से नेत्र के, नेत्र के आइरिस, नेत्र के आइरिस में या वृषण में, मूत्रवाहिनी में, रक्तवाहिनी में पाया जाता है। यानी ये वैसे जगह पाए जाते हैं जहां पे हम लोग का कंट्रोल नहीं है, वहां पे ये कौन-कौन से मांसपेशियां पाई जाती है, तो अनैच्छिक मांसपेशियां पाई जाती हैं। अब देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगर ऐच्छिक और अनैच्छिक ये सब आगे बढ़ते हैं तो थर्ड जो है हमारा हृदय पेशियां, जिसको कार्डियक मसल बोला जाता है। कार्डियक मसल में ये अनैच्छिक पेशियों का ही एक प्रकार है, यानी ये इसका ही एक टाइप है। यानी किसका टाइप है, अनैच्छिक, यानी अनवॉलेंट्री बोलिए या अनस्ट्रिप्ड बोलिए, जो हृदय में पाया जाता है। जो किसमें पाया जाता है, तो हृदय में पाया जाता है। याद रखना ये कार्डियक मसल कहाँ पाया जाता है, तो हृदय में पाया जाता है। यह भी हमारी इच्छा अनुसार कार्य नहीं करती है। तो ऐच्छिक मांसपेशियां ही है जो हम लोग के इच्छा अनुसार कार्य करती है, अनैच्छिक और कार्डियक मसल यानी हृदय पेशियां हम लोग के अकॉर्डिंग काम नहीं करती। अब देखिए रिमार्क्स में क्या बोल रहा है, रिमार्क्स में दिया हुआ है एक मांसपेशी को दूसरे मांसपेशी से जोड़ने का काम किसका होता है, सेलेक्सर का काम होता है। यानी सेल ऑक्सर का काम किसका होता है, एक पेशी यानी मांसपेशी को दूसरे मांसपेशी को जोड़ने का काम करता है। यानी सेलेक्सर नामक पेशी के कारण ही सिकुड़ जाती है, यानी इसके कारण ही सिकुड़ जाती है, जबकि एक्सटेंसर नाम की पेशी के कारण फैल जाती है। तो याद रखना है कोई मांसपेशी एक दूसरे से, मान के चलिए ये एक मांसपेशी है और दूसरा ये है मांसपेशी, ये दोनों जुड़ेगा, एक मान लेते हैं किसके, सेलोक्सर के कारण, यानी ये सिकुड़ेगा जब आ, यानी एक दूसरे में कंबाइन होगा तो इसको क्या सिकुड़ना कह सकते हैं। जब ये सिकुड़ेगा यानी सिकुड़ेगा एक अपोजिट डायरेक्शन में, अपने अपने अपोजिट यानी एक तरफा आएगा तो उसको कह सकते हैं सिकुड़ना। अब सिकुड़ रहा है उसको, उसका कौन काम करता है, सेलेक्सर काम करता है सिकुड़ाने का मांसपेशियों को। और एक्सटेंसर का काम कौन करता है, तो आपको याद है एक्सटेंसर काम करता है किसी भी मांसपेशी को फैलाने का। तो इसके कारण एक्सटेंसर के कारण मांसपेशियां फैलती है और सेलेक्सर के कारण मांसपेशियां आपको याद रखना है सिकुड़ती है। तो ये देखिए दिया हुआ है यहाँ पे, ये देखिए सार्टोरियस मसल है, यहाँ पे दिख रहा होगा सार्टोरियस मसल है, ये सार्टोरियस है, ये देखिए ये सार्टोरियस है। यहाँ पे पिक्चर क्लियर नहीं है, आप लोग आ, किसी इमेज को डाउनलोड करके जरूर आप लोग देखिएगा जिससे आपको समझ में आएगा। अब देखिए ये एक यहाँ पे दिया हुआ है ईयर का पिक्चर, इसको थोड़ा सा आप लोग देखिएगा अलग अलग पिक्चर में डाउनलोड करके, तो उससे समझ में आएगा। यहाँ पे कुछ एक्सप्लेनेशन बढ़िया से यहाँ पे नहीं दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे एक मसल, अलग अलग मसल का अलग अलग यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग इसको अच्छे से देखिए, क्योंकि अगर इसको मैं समझाने बैठूँ तो टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा। मैं इसलिए आपका यहाँ पे रिवीजन करवा रहा हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए, जिस जो नहीं भी पढ़े हैं पहली बार नोट्स उनको भी समझ में आ जाए। तो ये आप लोग देख लीजिएगा, अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, अब कुछ स्मरणीय तथ्य हैं, स्मरणीय तथ्य कुछ याद रखने वाले, जो क्या है। अब देखिए हम लोग इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए अगर जिनको स्मरणीय तथ्य नहीं पढ़ना है तो आप लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अगर आप एक, एक बार इसको देख लेते हैं तो आपके दिमाग में ये चीज़ बैठ जाएगा। इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जो ऊपर नहीं दिए रहते हैं, तो आप यहाँ पे पढ़िएगा तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए, एक होता है रेखित और एक होता है अनैच्छिक। ऐच्छिक मांसपेशी और रेखित मांसपेशियां पादपों में पाई जाती है। रेखित, रेखित का बात किया जा रहा है और ऐच्छिक मांसपेशियां किसमें पाई जाती है? पादपों में पाई जाती है। तो ये आपको पता चल गया एक क्वेश्चन। दूसरा क्या बोल रहा है, तंत्रिका कोशिकाएं जिसको एक्टोडर्म के भ्रूणीय स्तर से बनती है। भ्रूणीय स्तर से कौन? तंत्रिका कोशिकाएं बनती है, तो याद रखना है। तीसरा बोल रहा है मास्ट कोशिकाएं। ये देखिए स्मरणीय तत्व आपको हो सकता है समझ में ना आए अच्छे से, लेकिन आप ट्राई कीजिएगा इसको समझने का, जिससे कि आपको समझ में आएगा, क्योंकि आपने इसके बारे में तो बेसिक पढ़ा नहीं है। तंत्रिका कोशिकाएं एक्टोडर्म के बारे में आप लोगों ने पढ़ा नहीं है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन भी नहीं कर पाऊंगा। मैं बायो का जो वीडियो का सीरीज लेके आया हूँ उसमें आप जाकर देखिएगा, उसमें अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए थर्ड क्या है, मास्ट कोशिका। जो मास्ट कोशिकाएं होती है जिसका नाम होता है सीरोटोनिन या हिपैटिन या हिस्टामिन का स्रावण करती है। कौन? मास्ट कोशिकाएं। मास्ट कोशिकाएं किन चीजों का देती है, कौन कौन से? तो सीरोटोनिन, हिपेटिन और हिस्टामिन का स्रावण कौन करती है? मांस, मास्ट कोशिकाएं। फोर्थ क्या बोल रहा है, तंत्रिका ऊतक उत्तेजनशीलता का कार्य करता है। जो तंत्रिका ऊतक है उसका काम क्या होता है? उत्तेजनशीलता का काम किसके पास होता है? तंत्रिका ऊतक के पास होता है। अच्छा, 80% से अधिक सेलों में पाया जाने वाला पदार्थ क्या होता है? जल होता है। 80% से अधिक जो सेलों में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? तो जल है। देखिए नेक्स्ट को पॉइंट क्या बोल रहा है, शरीर में, शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है। शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो प्रोटीन से होता है। आपको याद रखना है, शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, तंत्रिका तंतु संयोजी ऊतक के घटक नहीं होते हैं। तंत्रिका तंतु जो होते हैं संयोजी ऊतक के घटक नहीं होते। इसके प्रकार तंत्रिका तंतु जो है संयोजी ऊतक के प्रकार नहीं है, यानी घटक नहीं है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, रेखित पेशी में मायोसिन, एक्टिन, एक्टिन जो होते हैं प्रमुख प्रोटीन है। रेखित जो पेशी होती है जिसमें उसमें मायोसिन और एक्टिन प्रमुख टाइप के प्रोटीन पाए जाते हैं। अच्छा, यानी नेक्स्ट क्या बोल रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया की उपस्थिति में शरीर में कुछ ऊतक जैसे कि पेशियां अन्य ऊतकों से अधिक सक्रिय होती है। जो पेशियां होती है माइटोकॉन्ड्रिया की उपस्थिति में क्या अधिक वो क्या होती है, सक्रिय होती है, एक्टिव होती है। अब देखिए नेक्स्ट, रुधिर में भी एक प्रकार का ऊतक पाया जाता है। तो रुधिर जो होता है उसमें भी एक प्रकार का क्या पाया जाता है, ऊतक ही पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ऊतक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम बिशेट यानी बिशेट ने किया था। ऊतक शब्द का प्रयोग सबसे पहले बिशेट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुधिर एवं कोशिकाओं के बीच रासायनिक आदान प्रदान ऊतक द्रव के माध्यम से होता है। यानी रुधिर हो गया या कोशिकाओं के बीच रासायनिक आदान प्रदान यानी केमिकल जो ट्रांसफॉर्मेशन है, यानी एक जगह से दूसरे जगह केमिकल ट्रांसपोर्टेशन है, ये कब होगा? एक द्रव के माध्यम से होता है। ऊतक का जो द्रव होता है उसके माध्यम से होता है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ठोस अंतरंगों जैसे कि जिह्वा, किडनी, यकृत, तिल्ली आदि पर इपिथेलियम ऊतक का रक्षात्मक आवरण होता है। इपिथेलियम ऊतक होती है, उससे क्या उसको रक्षा करता है, किसको? जीवा को, किडनी को, यकृत को, तिल्ली को, ये सबको, ठीक है। ठोस अतरंगो जैसे कि आपको जीवा, किडनी, यकृत और तिल्ली। नेक्स्ट, त्वचा पर चोट लगने के बाद इसका पुनरुद्भव घनाकार उपकला के द्वारा होता है। तो आपको याद रखना है, त्वचा पर जब चोट लगेगा तो इसका पुनरुद्भव कब होगा? घनाकार उपकला के द्वारा ही होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है, मास्ट कोशिकाएं संयोजी ऊतक में मिलती हैं। मास्ट कोशिकाओं कहाँ मिलेगी? तो संयोजी ऊतक में मिलती है। त्वचा को जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स भी कहते हैं। त्वचा को क्या बोला जाता है? Jack of all trades. हृदय पेशियां केवल हृदय भित्ति, जिसको हार्ट वॉल में पाई जाती है। हृदय जो पेशियां उसको कहाँ पे? हृदय भित्ति में पाया जाता है, हार्ट वॉल में पाई जाती है, याद रखना है। हृदय पेशी में अत्यधिक मात्रा में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। हृदय पेशी में क्या सबसे ज्यादा अत्यधिक मात्रा में पाया जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, हृदय की पेशियों के संकुचन का नियंत्रण तंत्रिका तंत्र के नियंत्रण में न होकर स्वयं पेशियों के नियंत्रण में होता है। तो हृदय पेशियों का जो संकुचन होता है, इसका जो नियंत्रण है तंत्रिका तंत्र के नियंत्रण में नहीं होता है, यानी तंत्रिका तंत्र के कंट्रोल में नहीं होता है, स्वयं किसमें होता है? पेशियों के नियंत्रण में होता है, पेशियों के कंट्रोल में होता है। नेक्स्ट, पेशियां मानव शरीर का औसत 40% से 50% भाग बनाती है। पेशियां मानव शरीर का कितना? 40 से 50% का भाग बनाती है, तो आपको याद रखना है। पेशी तंतु के आवरण को सरकोलेमा एवं इसमें पाए जाने वाले द्रव को सरकोप्लाज्मा कहते हैं। जो पेशीय तंतु होती है उसके आवरण में क्या सरकोलेमा होता है और इसमें पाए जाने वाले द्रव को क्या बोलते हैं? सरकोप्लाज्मा कहा जाता है। नेक्स्ट, ऊतिकी यानी ऊतकी यानी जिसको हिस्टोलॉजी बोला जाता है, ऊतकों के अध्ययन को क्या बोला जाता है? तो हिस्टोलॉजी बोला जाता है। शरीर के विभिन्न क्रियाओं का नियंत्रण, जो शरीर का अलग अलग मूवमेंट है, नियमन तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम के द्वारा ही गतित होता है। तो आपको याद रखना है अलग अलग टाइप का जो हम लोग का मूवमेंट है वो किसके कारण होता है? तंत्रिका तंत्र, जिसको नर्वस सिस्टम के द्वारा बोला जाता है। अब देखिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन है जो लास्ट है, आप देखिएगा नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन क्या है। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, जिसको ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम के तंतु हृदय में पाए जाते हैं। ये तंतु हृदय को अंकुचन की प्रेरणा नहीं देते, अंकुचन की प्रेरणा नहीं बल्कि हृदय को धड़कन को केवल प्रभावित करते हैं। यानी हृदय का धड़कन को सिर्फ क्या प्रभावित करता है इसलिए देते हैं, बल्कि हृदय की धड़कन को केवल प्रभावित करते हैं। और इसलिए यदि इन तंत्रिकाओं को काट दिया जाए तो हृदय सामान्य दर से धड़कता रहता है। यानी आप अगर तंत्रिका जो स्वायत्त तंत्रिका ऑटोनोमस जो नर्वस सिस्टम है इसके तंतु हृदय में पाए जाते हैं। ये तंतु क्या होता है, हृदय को अंकुचन की प्रेरणा नहीं देते, यानी कि आप धड़किए ऐसा करके प्रेरणा नहीं देता है, बल्कि हृदय के धड़कन को केवल प्रभावित करता है, सिर्फ उसको हृदय के धड़कन को क्या मेंटेन करके ऐसा कुछ करता है, ठीक है ना, इसलिए देते। बल्कि आपको याद रखना है कि इसलिए यदि तंत्रिकाओं को काट दिया जाए, अगर जो हृदय से जुड़ा हुआ तंत्रिका होता है उसको अगर काट देते हैं तब भी क्या होगा, हृदय सामान्य दर से क्या होते रहेगा, धड़कते रहेगा। तो ये था आपका कौन सा टॉपिक, तो आप लोग पढ़ लिए होंगे ये टॉपिक हम लोग का पेशीय तंत्र। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, जिससे कि आपको अच्छे से और भी क्लियर हो जाएगा नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग का है, इससे बाद हम लोग जो है एमसीक्यू उसको सॉल्व करने हैं। देखिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, हंड्रेड टॉप हंड्रेड क्वेश्चन है, खान सर के नोट्स में ही है, जिसको कि एक्सप्लेन करेंगे हम अच्छे से। आप लोग बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो जाके देख सकते हैं किसका, एमसीक्यूज का। और हम अगर बात करते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक, देखिए यहाँ पे जो दिया गया है तो पाचन तंत्र का है, जिसको क्या आप लोग यहाँ पाचन तंत्र जिसको हम लोग बोलते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम, उसका भी एक्सप्लेनेशन किया जाएगा। तो अगर आपने कहीं ना कहीं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जरूर कीजिए, जिससे कि हम लोग का चैनल पे मोटिवेशन बढ़ सके और हम लोग नए नए वीडियो को और अच्छे तरीके से ढंग से लेके आए। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें और साथ ही कमेंट में बताएं कुछ नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगा तो। यानी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग किसका बात करने वाले हैं, पाचन तंत्र के बारे में बात करने वाले हैं, और इससे पहले का एमसीक्यूज, तो आपको याद रखना है। चलिए अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।